तेरी चोली के हीरे तुझ में ना कोई कमी रे। देखिए bollywood में कब से बंद था ए, सीधा अंदर आओ राजा कुंडी मत खड़काओ राजा, ये गाना सब जब बजता था ना तो कई लोग विरोध किए थे कि भैया तुम जो कहते हो अपने आप को जो bollywood अलग है, तो तुम लोग तो भी भोजपुरी से कचरा वाले हो, जो कहते हो सीधा अंदर आओ राजा कुंडी मत खड़काओ राजा। ये सब बंद था विरोध होने के बाद, लेकिन अब फिर से शुरू हो गया है। तो या यूँ समझ लीजिए कि भोजपुरी कलाकार के bollywood में जाना उसका असर, या फिर ये कह लीजिए एक अश्लील कलाकार को bollywood में जाना उसका असर। देखिए कैसे कहता है tonny kakkar, तेरी चोली के हीरे तुझ में ना कोई कमी रे, सैया रहते जमुना पार। अरे बहनचोद, जमुना सरस्वती सब का है, ये सब एगो देवी देवता के नाम है, और तू बहनचोद एगो बकलोल सैया के कहता है कि गंगा के पार रहता है, जमुना के पार रहता है। बहनचोद वैसे वैसे अश्लील भतार के कहता है कि सैया रहता जमुना पार है गंगा पार। गंगा जमुना सरस्वती सब का है, एगो देवी देवता है ना, एगो सब ये हम लोग उन लोगों को पूजा करते हैं, तुम लोग बहनचोद उन लोगों का नाम लेके अश्लील गीत गा रहा है। जमुना पार तो गंगा पार, और, और तुम्हारा सैया बोल रहा है कि तेरी चोली के हीरे उसमें न कुछ हो कमी रे। अफसोस कि भोजपुरी इंडस्ट्री, भोजपुरी के कलाकार कहिए कि bollywood में जाना, या यूँ समझ लीजिए कि अश्लील कलाकार को bollywood में जाना, इसका असर ये तो आप लोग कहिएगा हमें कमेंट में कि एक अश्लील कलाकार को बिग बॉस के बाद आपने जन सब जानते हैं टिकटॉक पर गंद मचा के टिकटॉक या स्टार बिग बॉस में गई, कई सारा आरोप लगा manisha rani पर, डीजे डॉली, कई सारे लोग आरोप लगाए, और जैसे ही उन्होंने neha kakkar tonny kakkar के साथ गाना गाने काम करने का ऐलान किया तो ये गाना सब बंद था भैया। चोली ढोरी के पीछे वो भोजपुरी में चलता है और अभी भी चल रहा है, लेकिन जैसे ही भोजपुरी के वो कलाकार गया फिर से शुरू हो गया। देखिए लहंगा चोली ढोरी, तेरी चोली के हीरे तुझमें ना कोई कमी रे। खैर हम ही नहीं कहते हैं कि भैया देखिए कलाकार एगो कहावत है कि अगर सौ आम रहे, अगर उसमें वो आम सरल रख दीजिए तो वो सड़ जाएगा, और ये बात बिल्कुल सही है, है कि नहीं? तो ऐसा ही देखने को मिल रहा है। देख लीजिए जिस तरह से neha kakkar tonny kakkar ये सब अश्लील गीत से बहुत दूर था, लेकिन न जाने कई दिनों के बाद, कई सालों के बाद, या यूँ कह लीजिए बरसों महीने बाद फिर से एक बार अश्लील गीत bollywood में सुनने को मिल रहा है। खैर tonny kakkar neha kakkar ये सब जो हो, ये सब अश्लील से कोसों दूर था। खैर यूँ समझ लीजिए कि एगो भोजपुरी इंडस्ट्री के अश्लील कलाकार के जाना bollywood में, या फिर यूँ समझ लीजिए कि एगो अश्लील कलाकार के bollywood में जाना, या फिर आप लोग सब समझ गए कहला कि एक बात को जिक्र करना बार बार सही नहीं लगता। और आप लोग हमें कमेंट में बताइए कि अश्लीलता, अश्लील कलाकार के जाना bollywood में उसका असर है या फिर भोजपुरी इंडस्ट्री के कलाकार गया है और जिस तरह से भोजपुरी में लहंगा चोली ढोरी का जिक्र होता है ठीक उसका असर है। आप लोग हमें कमेंट में बताइए और इस वीडियो को शेयर कीजिए और नीचे लाल बटन दबाकर इस चैनल को फ्री में सब्सक्राइब कर लीजिए।